Hi viewers, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज का ये video में मैं आपको बताने वाला हूं आप opticalcable के थ्रू में आपका टीवी, म्यूजिक सिस्टम वगैरह कैसे कनेक्ट करेंगे। subscribe कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल, बाजू में बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। जो भी नया video आएगा आप तक तुरंत पहुंच जाएगा। तो आज के डेट में मैक्सिमम टीवी हुआ, साउंड सिस्टम हुआ या साउंड बार वगैरह में आपको ऑप्टिकल पोर्ट मिल जाता है और कोई कोई कंपनी भी अपना सिस्टम के साथ opticalcable भी प्रोवाइड करते हैं। तो वो केबल को आप आपका टीवी में कैसे कनेक्ट करेंगे? ऐसे नहीं कि नॉर्मल आप ये पोर्ट को आपका साउंड बार में लगा दिए, टीवी में लगा दिए तो वो चालू हो गया। तो उसके लिए थोड़ा बहुत सेटिंग भी करना पड़ता है। तो ये video में मैं आपको डिटेल्स बताने वाला हूँ आप आपका टीवी से आपका साउंड बार या म्यूजिक सिस्टम को opticalcable के थ्रू में कैसे कनेक्ट करेंगे। और opticalcable में कनेक्ट करने से आपका ऑडियो का जो आउटपुट है वो काफी अच्छा आता है। जैसे कि नॉर्मली हमारा ब्लूटूथ हुआ या हम ऑक्सिलरी केबल के थ्रू में कनेक्ट करते हैं तो उससे opticalcable में साउंड आउटपुट जो है काफी एनहांस हो जाता है। तो यहाँ पे मैं और एक चीज आपको बताना चाहता हूँ, अभी हमारा चैनल में एक गिव अवे कंटेस्ट चल रहा है, उसमें जो लकी विनर रहेंगे उनको मिलेगा TWS i12 AirPods, जो कि सेम टू सेम एप्पल का एयरपॉड्स जैसा ही है। तो आप वो कंटेस्ट में जरूर पार्टिसिपेट कीजिए और बनिए हमारा लकी विनर। तो ये है हमारा opticalcable जो कि जुक ब्रांड का साउंड बार के साथ ही ये मिला था। अगर आपका म्यूजिक सिस्टम में आपको ये opticalcable नहीं मिलता है तो आप उसको एक्सटर्नल परचेस कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक दिया हूँ, वहां से जाके आप परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान देना है, अगर आपको opticalcable लेना है तो अच्छा क्वालिटी का लीजिए, तो आपका म्यूजिक का क्वालिटी भी अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैं इसको जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये केबल कुछ ऐसा है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और ये केबल कनेक्ट होने के बाद यहाँ से एक लेजर आता है जो कि मैं कनेक्ट करने के टाइम में आपको दिखाऊंगा। और इसका जो दो साइड है, दो साइड सेम टू सेम है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये आपको वेरियस लेंथ में मिलता है, जैसे कि ये लगभग 1 मीटर का है, तो आपको ज्यादा लेंथ वाला भी मार्केट में मिल जाता है। तो अभी हम इसको टीवी में कनेक्ट करेंगे और सेम टू सेम दूसरा साइड जो है वो हम साउंड बार में कनेक्ट करेंगे और उसका सेटिंग वगैरह मैं आपको दिखाऊंगा ये कैसे कनेक्ट होता है। तो ये साउंड बार में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साउंड बार का यहाँ पे ऑप्टिकल पोर्ट है। तो ये जो टीवी है व्यू का, ये टीवी में भी ऑप्टिकल पोर्ट है। तो मैं ये टीवी को उल्टा कर देता हूँ और उसका बैक साइड में उसका ऑप्टिकल पोर्ट आपको दिखाऊंगा और वो कैसे कनेक्ट होता है वो भी आपको दिखाता हूँ। तो अभी हम टीवी को उल्टा कर दिए हैं। जैसे कि ये टीवी का बैक साइड है, आप देख सकते हैं। ऑप्टिकल का जो पोर्ट रहता है वो देखने के लिए कुछ ऐसे रहता है। तो अभी हमारा ये जो पिन है, तो मैं पहले आपको पिन दिखाया था, तो ये पिन को आपको यहाँ पे लगाना है। तो पहले आप ये पिन को घुमाइए, कौन सा साइड में ये सेट हो रहा है, तो उसी हिसाब से आपको ये सेट करना पड़ेगा। जैसे कि जूक जो लिखा गया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, जूक को मैं नीचे की तरफ लगाता हूँ तो देखिए ये परफेक्टली फिट हो गया। आप जो केबल इसमें यूज करेंगे तो वो केबल को आपको एक दो बार घुमाना है, यहाँ पे देखना है कौन सा साइड में ये सेट हो रहा है। जो साइड में सेट होगा वही साइड में लगा दीजिए। तो देखिए अभी हम खींच रहे हैं तो भी केबल निकल नहीं रहा है, यहाँ पे परफेक्टली सेट हो गया। ये पोर्ट में यहाँ पे ये लग जाता है। उसके बाद उसका जो दूसरा एंड रहता है इसको हम हमारा साउंड बार में कनेक्ट करेंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा सेटिंग कैसे होता है। तो अभी हम टीवी को ऑन कर दिए विथ ये जो opticalcable है इसको कनेक्ट कर दिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लेजर लाइट जैसा ही यहाँ पे रेड कलर का आ रहा है, मीन्स ये कनेक्टेड हो गया है। जैसे मैं आपको पहले बता रहा था इसमें एक लेजर लाइट आता है, तो ये यहाँ पे आ गया है। तो इसको अभी हम हमारा ये जो साउंड बार है इसमें कनेक्ट करेंगे। इसमें भी सेम आपको यहाँ पे चेक करना है कौन सा साइड में ये परफेक्टली सेट हो रहा है। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये परफेक्टली यहाँ पे सेट हो गया। तो अभी हम साउंड बार को भी ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पे आपका साउंड बार में आपको इसका ऑप्टिकल जो मोड है उसमें लाना पड़ेगा। जैसे कि मैं ऑन किया, ये ऑटोमेटिक ऑप्टिकल मोड में चला गया। तो आपको इनपुट चेंज करके ऑप्टिकल मोड में लेना है। उसके बाद आपका टीवी में जाना है आपको। तो ये दोनों कनेक्ट होने के बाद आपको आपका टीवी का सेटिंग में जाना है। तो जैसे ये व्यू एंड्रॉइड टीवी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सेटिंग है वो कुछ ऐसे आता है। यहाँ पे वीडियो है, ऑडियो है, सेटअप एंड पेरेंटल। तो यहाँ पे हम ऑडियो में जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक आता है spdif type. तो यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो एक मोड है ऑफ, एक डॉल्बी डिजिटल एंड एक है PCM। तो आपका टीवी में आपको सिलेक्ट करना है PCM। तो ये आपका ऑडियो सेटिंग में किधर भी रह सकता है, तो आपको ढूंढना है। जैसे कि अगर डॉल्बी आप सिलेक्ट करते हैं तो आपका जो सिस्टम है म्यूजिक सिस्टम वो डॉल्बी होना चाहिए, तब ये काम करेगा, नहीं तो PCM जो है ये सभी मोड में काम करेगा। तो आपको ये PCM select करना है। तो नेक्स्ट आपका टीवी का स्पीकर के पास जाना है, इसको आपको ऑफ कर देना है। अगर आप ऑन रखते हैं तो आपका टीवी का स्पीकर भी चलेगा विथ आपका साउंड बार या म्यूजिक सिस्टम भी चलेगा। अगर इसको ऑफ कर देते हैं तो आपका टीवी का स्पीकर जो है वो ऑफ हो जाएगा एंड आपका साउंड बार या म्यूजिक सिस्टम जो है उसका जो वॉल्यूम है वो चालू रहेगा। तो यहाँ पे मैं ऑफ कर दिया हूं क्योंकि आपको पता चलेगा ये कैसे साउंड आता है। तो यहाँ पे हम ऑफ कर दिए। तो अभी हम कोई भी एक वीडियो क्लिप प्ले करते हैं।
तो यहाँ पे ये video हम प्ले करते हैं। तो देखिए अभी साउंड जो है साउंड बार में आ रहा है। मैं यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ उसका। तो वॉल्यूम अभी यहाँ से आ रहा है और टीवी का जो वॉल्यूम है वो ऑफ है। तो मैं यहाँ पे इनपुट चेंज करता हूँ। देखिए अभी इनपुट चेंज कर दिया तो जो आवाज आ रहा था वो बंद हो गया। फिर से मैं ऑप्टिकल डालता हूँ तो देखिए अभी ये चालू हो गया। म्यूट कर दिया तो म्यूट हो गया। तो अभी हम टीवी का साउंड भी ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पे टीवी का स्पीकर ऑन कर देते हैं। तो अभी मैं टीवी का वॉल्यूम जो है इसको बढ़ा रहा हूँ। तो देखिए ओनली अभी ये टीवी से ही आवाज आ रहा है और यहाँ पे हम साउंड बार को ऑफ किए हैं। तो यहाँ पे मैं ऑन म्यूट कर देता हूँ उसे। तो अभी साउंड क्लैरिटी देखिए कितना अच्छा आ रहा है। तो आप ये प्रोसेस में आपका टीवी को आपका साउंड सिस्टम या साउंड बार के साथ opticalcable में कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप दोनों का आवाज चालू करते हैं तो आपका आवाज काफी लाउड हो जाता है। जैसे कि अगर आपका साउंड बार 100 वाट का होगा या आपका टीवी का साउंड जो है 50 वाट का होगा तो टोटल आउटपुट जो है आपको 150 का मिलेगा। अगर आप सिर्फ आपका साउंड बार हुआ या टीवी एक को भी चालू करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं।
तो आशा करता हूँ ये video देखने के बाद आप आपका टीवी से आपका म्यूजिक सिस्टम वगैरह को opticalcable से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल subscribe नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का video मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide। आपका दिन शुभ हो।